दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल पे। मैं रोहित आप सभी के साथ। मुझे उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। आप सभी के सामने इस जगह बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। बैंक निफ्टी के चार्ट को अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छा चार्ट आपको देखने को मिलता है, चीज़ों समझने को मिलती हैं। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको कल क्या बता के गया था, कल मैं आपको दो चीज़ें बता के गया था। अक्सर लोग क्या करते हैं मार्केट के अंदर कि भाई मार्केट ओपन हुआ, मार्केट जैसे ही ओपन होता है वो लोग क्या करते हैं, इस जगह सीई बाइंग करने के लिए तैयार रहते हैं कि भाई मार्केट ओपन हुआ तेज़ी के साथ जाएगा। लेकिन मैंने आपसे क्या बोला था कि भाई हम ऊपर की साइड सीई बाइंग नहीं करेंगे। हम कब बाइंग करेंगे, जब आपका बाजार इस जगह चालीस हज़ार के ऊपर जाएगा जब बाइंग करेंगे हम। वो भी कब बाइंग करेंगे, जब आपका इस जगह कंसुलेट करेगा। ऐसे कंसुलेट होने के बाद एक ब्रेकआउट देगा जब हम बाइंग करेंगे। ठीक है, या फिर हम दूसरा तरीका हमारा होगा कि भाई मार्केट नीचे की साइड यानी उनतालीस हज़ार छः सौ के आसपास अगर मिलेगा तो हम इस जगह सीई बाइंग करेंगे। अब आप ये सोचिए कि अगर आप इस जगह बाइंग करते जो कि चालीस हज़ार को टच भी नहीं किया था, इस जगह देखिए चालीस हज़ार को टच भी नहीं किया था, अगर आप इस जगह बाइंग करते तो आपको कितना बड़ा लॉस आपको देखने को मिलता। यहाँ पे देखिए चालीस चार सौ पॉइंट के आसपास का आपको लॉस देखने को मिलता है। यहाँ पे क्या देखने को मिलता, लॉस देखने को मिलता। अब जिन लोगों ने हमारी वीडियो देखा उनको लॉस नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि भाई मैंने पहले ही बताया था हम ऊपर बाइंग नहीं करेंगे, हम दो तरीके से बाइंग करेंगे, या तो चालीस हज़ार के ऊपर या नीचे की साइड। ठीक है, अगर देखिए आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। और कल मैं आपको क्या बता के गया था इस चीज़ को अपन समझ लेते हैं।
टारगेट क्या हो सकते हैं। तो पहला टारगेट देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा इस जगह कि मान लीजिए मार्केट में गिरावट आती है और उनतालीस हजार, उनतालीस हजार छह सौ के आसपास अगर आपको बाजार मिलता है तो इस जगह हम सीई बाइंग करेंगे। टारगेट हमारा होगा उनतालीस हजार सात सौ का, दूसरा टारगेट होगा उनतालीस हजार आठ सौ का और तीसरा टारगेट होगा उनतालीस हजार नौ सौ पचास रुपए का। तीसरा टारगेट हमको देखेगा क्योंकि हम नीचे बाइंग कर रहे हैं। अगर मार्केट में गिरावट में देखने को मिलेगा तो हम नीचे बाइंग करेंगे। कंडीशन एक होगा कि मार्केट में आपकी जो क्लोजिंग हुई है ओपनिंग के साथ होना चाहिए, यानी मार्केट इसके नीचे नहीं जाना चाहिए। मार्केट अगर इसी जगह कंसोलिडेट करता है और कंसोलिडेट करने के बाद एक ब्रेकआउट देता है तो वहां पे हम काफी अच्छे से बाइंग कर सकते हैं।
चीज़ों को आप समझो कि जैसे कि देखिए मैं आपको उनतालीस हज़ार छः सौ पे सीई बाइंग करने के लिए बोला, ठीक है, वहाँ पे अगर आपने सीई बाइंग किया तो मार्केट में कितनी तेज़ी आपको देखने को मिली थी उनतालीस हज़ार छः सौ से, और जो टारगेट मैं आपको बता के गया था वो उनतालीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये के टारगेट बता के गया था। जबकि मार्केट ने जो हाई मारा है वो इस जगह देखिए चालीस हज़ार सौ के समथिंग का हाई मारा है। अगर इस जगह आपने देखिए कोई सा भी कॉल बाइंग किया होता, या अगर मैं बात करूँ इस जगह उनतालीस हज़ार सात सौ का कॉल आपने बाइंग किया होता, और आप देखिए इस कॉल की प्राइस जाके देखिए, इस कॉल की प्राइस इस टाइम इस टाइम देखिए इस कॉल की प्राइस क्या था पता है, इस कॉल का प्राइस दो सौ पचास रुपये।
और इस कॉल ने जब मार्केट आपका यहाँ पे गया ना, तो इस कॉल का जो प्राइस ने देखिए यहाँ पे हाई मारा ना, वो यहाँ पे पाँच सौ रुपये के आसपास का मारा है, यानी पैसा डबल करके दिया है। अब देखिए उन लोगों का पैसा डबल हुआ है जिन लोगों ने वीडियो को बिल्कुल पूरा देखा है। आगे कैसे काम करना है उसको समझते हैं। मार्केट एक लेवल आगे जा चुका है, क्योंकि देखिए अभी तक हमारा क्या सपोर्ट निकल के आ रहा था, उनतालीस हज़ार छः सौ का सपोर्ट निकल के आ रहा था, ठीक है। लेकिन अब इसमें जो सपोर्ट निकल के आता है वो उनतालीस हज़ार आठ सौ के समथिंग का आपको देखने को मिलता है। उनतालीस हज़ार आठ सौ का क्यों देखने को मिलता है, क्या लॉजिक है इसके पीछे, उसको समझते हैं। देखिए मार्केट में अगर आप देखोगे तो इसने इस लेवल को जब तोड़ा तो यहाँ पे अगर आप देखोगे मार्केट ने देखिए काफ़ी संघर्ष किया है इस जगह, ऐसे आसानी से नहीं तोड़ा, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए मार्केट यहाँ पे आगे गया, फिर यहाँ पे देखिए मार्केट ने इसको फिर संघर्ष किया, लेकिन यहाँ पे अब क्या हुआ, पहले नीचे जाने में संघर्ष हो रहा था, मार्केट इसको क्लोज नीचे की साइड करना चाहती थी, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक अच्छा सा सपोर्ट बनते हुए दिखाई दिया। उसके आगे फिर देखोगे आप तो यहाँ पे देखिए फिर से इस जगह सपोर्ट बनते हुए दिखाई दिया, यानी मार्केट इस लेवल को अब बढ़िया सपोर्ट बनाते हुए दिखाई दे रही है, जो कि उनतालीस हज़ार आठ सौ के समथिंग है। और ऊपर की साइड अगर आप देखोगे तो ऊपर की साइड
अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काफ़ी कुछ आप मिस कर देते हो। उनतालीस हज़ार चार सौ का मैंने आपको यहाँ पे कॉल दिया था, काफ़ी अच्छे टारगेट देखने को मिले, कुछ चार्ट भी पोस्ट किए थे मैंने आपको जिसमें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला और कंटिन्यू पूरे टारगेट हिट होते हुए दिखाई दिए। अगर आपको हमारे प्रीमियम ग्रुप में ज्वाइन होना है तो हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए, Angel, Zerodha, Upstox, L S W, I I F L, किसी भी एक में अकाउंट ओपन कीजिए और हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
इसमें रेंज बनते हुए दिखाई दी। पहले इसका देखिए जो रेजिस्टेंस बनते हुए दिखाई दे रहा था वो चालीस हज़ार के आसपास का था, लेकिन अब जो इसमें रेजिस्टेंस बनते हुए दिखाई दे रहा है, क्योंकि देखिए मार्केट आवर्स में आपने काफ़ी बार देखा होगा इसमें जो सप्लाई आपको देखने को मिलती थी वो चालीस हज़ार सौ के समथिंग देखने को मिलती थी। तो कहीं ना कहीं अब जो इसमें सप्लाई आपको दिखाई दे रही है वो चालीस हज़ार सौ के ऊपर, यानी हम मार्केट में अब जो चालीस हज़ार सौ के ऊपर जाता है, यानी इस जगह ओपनिंग हुई और इसके ऊपर क्लोजिंग हुई, इस कंडीशन में अगर दिया जाता है तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सीई बाइंग कर सकते हैं। कैसे बाइंग करेंगे जो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए अगर मार्केट इस जगह चालीस हज़ार सौ के ऊपर, चालीस हज़ार सौ के ऊपर निकल जाता है प्लस क्लोजिंग दे देता है तो वहाँ पे हम सीई बाइंग कर सकते हैं। क्या बाइंग कर सकते हैं, सीई बाइंग कर सकते हैं। फिर हमारा जो टारगेट होगा वो देखिए चालीस हज़ार दो सौ का टारगेट होगा, चालीस हज़ार तीन सौ का टारगेट होगा, और इसमें फिर हम चार सौ का टारगेट नहीं देंगे, हम सीधा फिर टारगेट देंगे चालीस हज़ार पाँच सौ का। यानी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से आपको जो टारगेट देखने को मिलेंगे वो चार सौ पॉइंट के आसपास के आपको टारगेट देखने को मिल जाएंगे। किस कंडीशन में, जब मार्केट इसके ऊपर क्लोजिंग देगा तो, ठीक है, तेज़ी के साथ।
मान लेते हैं कि भाई मार्केट में गिरावट आ गई, मार्केट गिरावट के साथ ओपन हुआ, तो यहाँ पे दो चीज़ें मैं आपको समझाता हूँ। एक तो लोग वो होते हैं जो जल्दबाजी में कुछ ना कुछ करना चाहते हैं, रिस्क ले सकते हैं। उन लोगों के लिए मैं बता सकता हूँ कि भाई जो ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं वो इस जगह देखिए उनतालीस हज़ार आठ सौ पे बाइंग कर सकते हैं। क्या बाइंग कर सकते हैं? सीई, ठीक है। जो ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं कि भाई मैं डिसिप्लिन से एसएल लगा सकता हूँ, मेरा डिसिप्लिन से स्टॉप लॉस रह सकता है, तो वो इस जगह बाइंग कर सकते हैं, ठीक है। और जो ज़्यादा रिस्क लेना नहीं चाहते तो वो फिर से वेट कर सकते हैं उनतालीस हज़ार छः सौ का। अगर उनतालीस हज़ार छः सौ पे आता है तो आप इस जगह बाइंग कर सकते हो। अब देखिए मुझे नहीं पता कि भाई उनतालीस हज़ार छः सौ पे आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन अगर आता है तो इस जगह आप सीई बाइंग कर सकते हो। ऑप्शन चैन को देख लेते हैं कि भाई ऑप्शन चैन में डाटा कैसे दिखाई दे रहा है। जैसे कि आप सभी को पता है कि कल एक्सपायरी है तो कल बड़ा मूव आपको देखने को मिल सकता है और मार्केट में बड़ी तेज़ी या बड़ी मंदी आपको देखने को मिल सकती है। लेकिन लोगों का क्या व्यू है, लोग कुछ ना कुछ तो करके गए हैं भाई इस जगह, तो इस जगह अपन समझते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो देखिए इस जगह गिरावट हुई है, ठीक है, इस जगह भी गिरावट हुई है, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा तेरह हज़ार क्वान्टिटी, आठ हज़ार, छः हज़ार, नौ हज़ार और बारह हज़ार। यानी इस रेंज में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे उनतालीस हज़ार पाँच सौ तक ये क्वांटिटी आपकी चली है। और आज जो सपोर्ट था उनतालीस हज़ार छः सौ का, उस पर क्वांटिटी अगर आप देखोगे तो काफ़ी कम क्वांटिटी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। इस चीज़ को नोटिस कीजिए। बाकी अगर आप तेज़ी के रुझान में देखोगे तो जो चालीस हज़ार सौ का जो लेवल था उस पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा बयालीस हज़ार के समथिंग देखिए यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट है और तीस हज़ार के समथिंग देखिए ऐड हुआ है, यानी लोगों ने ऐड किया, वो तेज़ी में ज़्यादा विश्वास रखते हैं। इस जगह अगर आप देखोगे तो चालीस हज़ार दो सौ पे भी अगर आप देखोगे तो सोलह हज़ार, तैंतीस हज़ार पहले से ऐड था। इस जगह भी अगर आप देखोगे तो तीस हज़ार ऐड था, तेरह हज़ार ऐड हुआ है, छब्बीस हज़ार ऐड था, दस हज़ार ऐड हुआ है, सैंतीस हज़ार था, इस जगह देखिए चौबीस हज़ार हुआ है। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी क्वांटिटी है, काफ़ी अच्छी क्वांटिटी। और ये क्वांटिटी कंफर्ट कहाँ तक देती है? ये क्वांटिटी कंफर्ट देती है चालीस हज़ार पाँच सौ तक। यानी लोगों ने यहाँ पे क्या किया है कि भाई अगर इस जगह चालीस हज़ार सौ का लेवल निकलता है, क्योंकि यहाँ पे क्वांटिटी ज़्यादा है, इस क्वांटिटी पे क्या आएगा, सेलिंग का प्रेशर आएगा। अगर ये क्वांटिटी आपका निकल जाता है तो यहाँ पे फिर आपको एक बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी जो कि चालीस हज़ार पाँच सौ तक लेके जाएगी। देखिए जैसे कि आपको पता है कि कुछ समय पहले मैंने एक जगह बॉक्स लगाए थे और उन बॉक्स से देखिए काफ़ी अच्छा हमको प्रॉफिट देखने को मिला था।
मार्केट देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मार्केट आपको साइडवेज दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक बॉक्स लगाने की कोशिश करते हैं और उस बॉक्स को अपन ले लेते हैं। इस जगह देखिए ऊपर की साइड हम क्या प्राइस लेंगे, ऊपर की साइड आपने बिल्कुल सही डिसाइड किया है, चालीस हज़ार सौ का लेंगे। और नीचे की साइड अगर आप देखोगे तो नीचे की साइड हम लेंगे इस जगह देखिए उनतालीस हज़ार छः सौ का, यानी ये रेंज आपको दिखाई दे रही है, इस रेंज में मार्केट काम करते हुए दिखाई दे रहा है। अब देखिए इस रेंज को कैसे ट्रेड करना है। अभी जो मैंने चार्ट ओपन किया है पंद्रह मिनट का चार्ट आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। अब यहाँ पे देखिए काम कैसे करेंगे। अगर जब मार्केट के लोअर यहाँ पे आता है, इस जगह आता है, तो यहाँ पे हम सीई बाइंग करेंगे, ठीक है। अगर मार्केट इसके ऊपर निकल जाता है, ऊपर कैसे कंसुलेट किया, कंसुलेट करने के बाद एक ब्रेकआउट दिया, तो यहाँ पे भी हम सीई बाइंग करेंगे। और इस जगह देखिए अगर सीई बाइंग इधर भी करना है इधर भी करना है, तो सबके अंदर डाउट आता है भाई कि पीई कहाँ पे बाइंग करना है, पीई कैसे बाइंग करना है। तो पीई बाइंग करने का एक तरीका देखिए काफ़ी अच्छा है कि मार्केट देखिए कंसुलेट किया, कंसुलेट करने के बाद ऊपर इस जगह ब्रेकआउट नहीं देना चाहिए, नीचे की साइड ब्रेकआउट देना चाहिए। अगर नीचे की साइड ब्रेकआउट देता है तो वहाँ पे हम पीई बाइंग कर सकते हैं। बाकी इस कॉल को मैं टेलीग्राम चैनल पे भी दे दूंगा, तो उसको जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो कैसा लगा मुझे बताइए। जय हिंद, वंदे मातरम।